नमस्कार दोस्तों, रिटायरमेंट के लिए नहीं बचाई फूटी कोड़ी तो SBI का धांसू प्लान घर बैठे मिलेगा पैसा। तो चलिए जान लेते हैं कौन सा प्लान है। तो जो है अंत तक बने रहिए हमारे साथ। कभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बुढ़ापा चैन से कटे, इसके लिए रिटायरमेंट की प्लानिंग तो सभी करते हैं, लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो रोज़मर्रा के खर्चों में ऐसे फंसे रहते हैं, रह जाते हैं कि उन्हें बचत का मौका ही नहीं मिल पाता है। कठिन समय के लिए पैसे जुटते नहीं और तब तक बुढ़ापा आ जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक, जैसे कि आप सब जानते हैं, SBI ने धांसू प्लान उतारा है। अब बुढ़ापे में घर बैठे जो है पैसे मिलेंगे और आमदनी पर कोई टैक्स भी नहीं देना होगा दोस्तों। तो SBI ने रिवर्स मॉर्गेज स्कीम लॉन्च की है, जो ऐसे बुजुर्गों के लिए बुढ़ापे की लाठी है जिन्होंने रिटायरमेंट के लिए पैसे नहीं बचाए हैं। सरकारी बैंक ऐसे लोगों को एक उम्र के बाद घर बैठे पैसा देगी ताकि अपना रोज़मर्रा का खर्च या इलाज करा सके। बैंक इस पैसे को ना तो वापस माँगता है और ना ही खर्च के लिए मिले पैसों पर कोई टैक्स जमा करना पड़ता है। क्या है रिवर्स मॉर्गेज स्कीम? तो SBI की ये स्कीम खासकर बुजुर्गों को ध्यान में रखकर उतारी गई है। इसके तहत आवासीय संपत्ति के बदले बैंक पैसे देता है। रिवर्स मॉर्गेज का मतलब हुआ कि आपकी प्रॉपर्टी के बदले बैंक पैसे देगा। इस पर ना तो कोई ब्याज लिया जाएगा और ना ही जो है ईएमआई चुकाने की ज़रूरत होगी। इतना ही नहीं, मॉर्गेज की पूरी अवधि के दौरान मकान का मालिकाना हक भी बुजुर्गों के पास ही रहेगा और उन्हें वहाँ से निकाला भी नहीं जाएगा। तो कैसे काम करता है ये लोन? तो mortgage loan जो है अमूमन साठ साल के बाद ही दिया जाता है। SBI की mortgage loan स्कीम बासठ साल से ऊपर के बुजुर्गों के लिए है। इसमें अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं है। ये लोन प्रॉपर्टी के एवज में दिया जाता है, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि इसे चाहे तो हर महीने किसी सैलरी या पेंशन की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो बुजुर्ग दंपत्ति होने पर पत्नी की उम्र भी कम से कम पचपन साल होनी चाहिए। क्या है इस लोन की जो है खासियत? तो लोन के लिए अप्लाई करने वाले के नाम पर ही प्रॉपर्टी होनी चाहिए और उस पर कोई बकाया अथवा कर्ज नहीं होना चाहिए। कोई भी जो है लोन वगैरह कुछ नहीं होना चाहिए दोस्तों। जिस प्रॉपर्टी के एवज में लोन ले रहे हैं वे भी बीस साल से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। उसी प्रॉपर्टी पर reverse mortgage loan मिलेगा जिस पर दंपत्ति कम से कम एक साल से रह रहे हों। प्रॉपर्टी के आधार पर लोन की राशि तय होती है, जो कि तीन लाख से लेके एक करोड़ रुपए तक हो सकती है। अगर प्रॉपर्टी का कोई होम लोन वगैरह चल रहा है तो आवेदन करने वाले को जो है अनापत्ति प्रमाण पत्र एनओसी जमा करना होगी।
तो क्या है इसकी अन्य शर्तें? ज़्यादातर बैंक mortgage loan पर 2000 से बीस हज़ार रुपये तक प्रोसेसिंग फ़ीस वसूलते हैं। ये लोन अधिकतम पंद्रह की अवधि तक ही मिलता है। लोन की राशि कहीं भी खर्च कर सकते हैं, इसके लिए किसी तरह का प्रतिबंध या नियम नहीं है। इनकम टैक्स की धारा दस तैंतालीस के तहत mortgage loan की राशि पूरी तरह टैक्स फ्री मानी जाती है। लोन लेने वाले को इसका पैसा लौटाने की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि मालिक या दावेदार के न रहने पर बैंक उस प्रॉपर्टी को बेचकर अपना पैसा वसूल लेते हैं दोस्तों। तो ये जो है एक स्कीम है तो जो बुढ़ापे का सहारा बन सकती है, जिसका, जिसके कोई मतलब जैसे कि आप सब पता है दोस्तों, आजकल बहुत जो है बहुत जितने भी माता पिता है बहुत पर जो है अत्याचार हो रहा है, तो वो ये स्कीम्स को अपना सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।